For HS first year and second year commerce tuition and BCom tuition, you can contact with me in this number 6001601899.
So welcome students to another new video. So students, आज के वीडियो में बात करेंगे जो कि हमारे सीबीसीएस के जो Unit Test बहुत सारे कॉलेजों में स्टार्ट हो चुकी है और रनिंग कर रही है और बहुत सारे कॉलेजों में स्टार्ट होने वाली है। सो, क्या ये जो Unit Test है उसके मार्क्स इंपॉर्टेंट है, क्या Unit Test देना आप लोगों के लिए जरूरी है? सो, इसके बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। और जो थर्ड सेम और फिफ्थ सेम में स्टूडेंट्स हो आप लोगों को तो कुछ आइडिया है क्योंकि ऑलरेडी आप लोग पुराने स्टूडेंट्स हो चुके हो, बट जो नए स्टूडेंट्स फर्स्ट सेम में इस बार ज्वाइन किए हुए हो उनको थोड़ा आइडिया कम है Unit Test के बारे में। सो इस वीडियो में उसी के ऊपर बात करेंगे कि Unit Test देना जरूरी है और क्या Unit Test का इंपॉर्टेंस है आपके रिजल्ट्स के ऊपर। सो स्टूडेंट्स, आप लोग को क्या करना है, हर बार की तरह वीडियो में अंत तक बने रहना। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो, जब से सीबीसीएस कोर्सेज स्टार्ट की है assam university ने, तब से Unit Test एंड प्रैक्टिकल्स जो असाइनमेंट्स होते हैं उसको भी इंट्रोडक्शन किया गया है सीबीसीएस के कोर्स के साथ। सो, पहले जब noncbcs के कोर्स थे उस समय पे आ, जो 50 मार्क्स के एग्जाम होते थे और जो कि डायरेक्ट जो सेमेस्टर एग्जाम सेमेस्टर एग्जाम स्टूडेंट्स को देने पड़ते थे, ना कोई Unit Test तब होती थी, ना कोई असाइनमेंट और ना कोई इंटरनल कुछ मार्क्स एडेड होते थे। बट जब से सीबीसीएस कोर्स को इंट्रोड्यूस किया है assam university ने, तब से कुछ सब्जेक्ट्स के लिए कुछ मार्किंग में Unit Test एंड आपके असाइनमेंट्स को भी इंक्लूड कर दी है। अब Unit Test एंड असाइनमेंट के बेनिफिट क्या है उसके बारे में बात करेंगे। सो Unit Test और असाइनमेंट्स जो होते हैं, इंटरनल जो होते हैं, उसमें आप जो स्कोरिंग करते हो ये डायरेक्ट आपके फाइनल टोटल मार्क्स के साथ ऐड हो जाते हैं और ये डायरेक्ट आपको इफेक्ट करते हैं आपके फाइनल मार्क्स पे। अगर आप अच्छा स्कोर लाते हो उसमें सो आपके फाइनल मार्क्स में इंक्रीज होते हैं और अगर आप अच्छे स्कोर में नहीं लाते हो सो फाइनल मार्क्स में वो डिक्रीज हो जाते हैं जब परसेंटेज कैलकुलेशन होते हैं या फिर टोटल जब किए जाते हैं। सो Unit Test एंड जो असाइनमेंट है, सो इन दोनों में मार्क्स स्टूडेंट्स लोग के अच्छे आते हैं क्योंकि ये दोनों के जो मार्किंग पैटर्न्स होते हैं या फिर मार्क्स जो दिए जाते हैं कॉलेज के तरफ से दिए जाते हैं। बट जब फाइनल एग्जाम में आप लोग बैठते हो तो उसके टोटल राइट्स चले जाते हैं यूनिवर्सिटी के हाथ में। Unit Test में स्कोरिंग ज्यादा होते हैं, ठीक है, इन कंपैरिजन टू जो फाइनल एग्जाम आप देंगे उससे ज्यादा स्कोरिंग Unit Test में आते हैं क्योंकि कॉलेज के हाथ में सब कुछ होता है। बट आप फाइनल एग्जाम का प्रिपरेशन भी अच्छे से करना, ठीक है, क्योंकि बैक जो लगते हैं उस फाइनल एग्जाम में बैक लगाए जाते हैं। Unit Test और असाइनमेंट में बैक कोई नहीं लगते, उसमें अगर आप बैठ जाते हो अपेयर कर ले तो उसमें अच्छा स्कोरिंग आ जाता है। बट फाइनल एग्जाम में बैक लगाते हैं यूनिवर्सिटी के तरफ। फाइनल एग्जाम में अगर अच्छे से आप एग्जाम नहीं दोगे तो उसमें बैक आ जाएंगे, फिर एक साल के लिए आपको वेट करना पड़ेगा उस पेपर को फिर से री एग्जाम देने के लिए। सो Unit Test का प्रिपरेशन अच्छे से करिए, अच्छा स्कोरिंग लाइए उसमें, तब जाके फाइनल एग्जाम में भी अगर थोड़ा स्कोर अच्छा लाते हो आप लोग, सो जब वो ऐड हो जाएगा ऑटोमेटिक आपके परसेंटेज अच्छे आ जाएंगे। सो, इस बार जो फर्स्ट सेमेस्टर में नए स्टूडेंट्स जुड़े हुए हो, साथ में BBA के भी जो नए स्टूडेंट्स हो, ये आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट वीडियो होंगे, क्योंकि आप लोग को हो सकता है इन्फॉर्मेशन है, बहुत से स्टूडेंट्स को इन्फॉर्मेशन इसके बारे में नहीं है। सो, जो भी हो, इस वीडियो के थ्रू मैंने आप लोगों को इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की और ऐसे अपडेट्स के लिए स्टूडेंट्स मेरे साथ बने रहे, हमारे चैनल के साथ जुड़े रहे। So thank you students for joining me.